ओम शांतिंग आज तेरहा मैं दोहजार चौबेस बाबा के महवक्चे हैं मीठे बच्चे तुम यहां मनुष्य से देवता बनने की त्यूशन लेने आये हो पौडी सहीरा बन रहे हो प्रश्न है तुम बच्चों को इस पढ़ाई में कोई भी खर्चा नहीं लगता क्यों उत्तर है क्योंकि तुम्हारा बाप ही टीचर है बाप बच्चों से खर्चा यानी फी कैसे लेगा बाप का बच्चा बने गोद में आये तो वर्से के हकदार बने तुम बच्चे बिना खर्चे कोडी से हीरे जैसा देवता बनते हो भक्ति में तीर्थ करेंगे दानपुन्य करेंगे तो खर्चा ही खर्चा यहां तो बाप बच्चों को राजाई देते हैं सारा वर्सा मुफ्त में देते हैं पावन बनो और वर्सा लो धार्णा के लिए मुख्य सार है पहला स्वयम को गरीब से सहोकार बनाने के लिए बाप से अविनाशी घ्यान रत्न लेने हैं यह एक एक रत्न लाखों रुपयों का है इनकी वल्यू जानकर पढ़ाई पढ़नी है यह पढ़ाई ही सोर्स ओफ एंकम है इसी से ओच पद पाना है दुसरा रामसंप्रदाए में आने के लिए संपोल्ण पवित्र जो एक बाप है उसका ही संग करना है कुसंग से सदादूर रहना है सबसे बुध्धी योग हटा कर एक बाप में लगाना है वर्दान है शक्तिशाली जाद द्वारा सकिन में पदमों की कमाई जमा करने वाले पदमा पदम भाग्ये शाली भावर आपकी याद इतनी शक्तिशाली हो जो एक सकेंड की याद से पदमों की कमाई जमा हो जाए जिनके हर कदम में पदम हो तो कितने पदम जमा हो जाएंगे इसलिए कहा जाता है पदमा पदम भाग्ये शाली जब किसी किंग अच्छी कमाई होती है तो उसके चहरे की फलक ही और हो जाती है तो आपकी शक्ल से भी पदमों की कमाई का नश्या दिखाई दे ऐसा रोहानी नश्या रोहानी खुशी हो जो अनुभव करें कि यह न्यारे लोग है स्लोगन है ड्रामा में सब अच्छा ही होना है इस मृती से बेफिक्र बाद्शाह बनौं आम शांते आम ह evac, और बाद्शाह में झाल आम शांते कि वारद्श ट्रों यार्टहीत् हो सकनी आम वो बाद्शाह में मृतू हुब